जाती देखकर साधी करने से जाती द्वेश नहीं बढ़ता है जाती देखकर किराया मकाउन लेने से जाती वाद नहीं बढ़ता है जाती देखकर कोई बच्चा जो है कोई मंदीर में घुजाए पीट देते हैं तो जाती जो है भेद नहीं बढ़ता है जाती और जाती जनगन से जो है आप जाती बाद बर रहा यह व्याकरन सबर नहीं समझते हैं उसमें परवीन तो गरिया ने कहने में देर कर दिया कौन सा पद पर अभी मुसलमान नहीं उठाए देश का प्रधान मंत्री राश्ट पती राजिपाल एक वी मिनिस्टर मुसलमान नहीं है कि हमें अपनी जाती का नेता नहीं चाहिए हमें अपनी जाती की बात करने वाला नेता चाहिए ओभी सी समाज को भी सी नेता नहीं चाहिए ओभी सी समाज की बात करने वाला नेता चाहिए के सब्रसाद मोरिया लगातार जो है देश के ओभी सी समाज का जो है नाक नीचा करने का काम करें उस बेसरम को सर्म भी नहीं आती, इस टूल पे जाके बैट जाता है। अभी बिहार में राज सरकार ने जाती जनगना शुरू की है। जाती जनगना की मांग बिहार में लंबे समय से चल रही थी, लेकिन चुकी नितिजी भाजपा के साथ थे, तो उस समय जाती जनगना कराना राज में मुम्किन नहीं था। लेकिन हाल के समय में जब ये आरजेटी के साथ आ गए तो अब जाती जनगना बिहार में हो रही है। जाती जनगना की मांग हम सब की खास तोर पे इस देश के समाज की मांग बहुत पहले से हम मांग करते रहे हैं कि जाती जनगना का प्रकासन हो बिहार में तो फिर से शुरू हो गया। पिछले दिनों पिछले कुछ साल पहले देश में जाती जनगना हो चुकी है करोरों अर्बों रुपे खर्च करके जाती जनगना किया जा चुका है बस उसका प्रकासन नहीं किया केंदर सरकार में। प्रकासन किया इसका पीछे का जवाब असपस्ट है और जाती जंगरना क्यों होनी चाहिए यह भी असपस्ट है जाती जंगरना को लेकर अभी जो मीडिया में जो हाय तोवा मची है कि कौन जातबा मैं चैनल देख रहा था उसमें हेड़िंग लगा हुआ हुआ है कौन तो जो यह सवाल अभी जाती जिंगरना होने पर पूछ रहें कौन जात्वा उस मीडिया वाले से हम पूछना चाहते हैं कि जब तुम अपने बहन बेटी की साधी करते हो तो क्यों पूछते हो लड़के से कौन जातबा क्या लड़के से साधी करने से पहले नहीं पूछते हो कौन जातबा जितने टीवी के एंकर हैं जितने टीवी के प्रोड्यूसर हैं जितने टीवी चैनल के मालिक हैं जितने मनुव मीडिया वाले जो हाय तो वा मचाए हुए हैं वो सब कि वो अपने परिवार के जाहिर सी बात है सब सबरने वो अपने परिवार के बच्चों की साधी लड़कों की साधी की जाती में करते हैं और जब जातियों में साधी करते हैं तो क्या लड़के की जाती नहीं देखते लड़की की जाती नहीं देखते क्या वो सवाल नहीं पूछते कि कौन जातबा तो बिना जाती देखे आप साधी नहीं करते इस देख में जाती के नाम पर कबरिस्तान असमसान घाट हैं इस देख में जाती के नाम पर मुझपर नगर में तो कॉलेच चलता है इस देख में जाती के नाम पर जद चुने जाते हैं इस देख में जाती के आधार पर टीवी में एंकर चुने जाते हैं इस देख में जाती क लेते हैं तमाम चीजों में इस देश में जाती घूसी वई है तो फिर आखिर जहती ज़नगनना के प्रकासन से जहती जनगनना से के होने से अपती ये है कि जनगनना होने का मतलब है इस देश में S.C.S.T.O.B.C. की कितनी आबादी है यह पूरे देश को पता चल जाएगा साथी साथ यह भी पता चल जाएगा कि अगर इस देश में S.C.S.T.O.B.C. की आबादी 90 से 95 फिश दी है तो क्या वो इस देश के संसाधन में अपनी आबादी के हिसाब से प्रतिनिधित ले रहे हैं अपनी आबादी के हिसाब से भागीदारी ले रहे हैं जाहिड सी बात है नहीं ले रहे हैं इसलिए, जाती जंगन्ना से उनको डर लग रहा है, क्योंकि जाती जंगन्ना का परकासन हो गया, तो हर जाती को पता चल जाएगी, कि हम तो आबादी में इतने परतिसत हैं, लेकिन मिरा एक जजज नहीं है, मिरा एक वाइश चांसलर नहीं है, यह पता चल जाएगा इस बात से इन मनुवादियों के पेट में मरोर उठा हुआ है कि इनको पता चल जाएगा लेकिन हम यह बता देना चाहते हैं यह जो जाती जंगन्ना हुई है यह जाती जंगन्ना का जब प्रकासन होगा उसके बाद इस देश का SCSTOBC समाज चुप नहीं बेठेगा क्योंकि हमें पता है कि हमारी आबादी इस देश में बढ़ी है और हमारी हिस्सेदारी कम हुई है अब हमारी अगली लराई आबादी के हिसाब से भागीदारी होगी और जो बिहार का जो जाती जंगन्ना का प्रकासन है उसको होने के बाद उसको सेंपल माना जाएगा कि जितनी आबादी बिहार में बढ़ी है उसी के हिसाब से उसी अनुपात में पूरे देश में SCSTOBC समाज की आब्यादी बढ़ी है उनका प्रतिनिधित तो बढ़ना चाहिए उनकी भागीदारी बढ़नी चाहिए इस मांग के साथ हम लोग आगे ठाउन करेंगे सर्फ कानून के तहत मलग जातियों को कई भागों बाढ़ जे गया है जैसे उत्तर परदेश के अंदर निकाय किनाओ के अंदर यह तो पूरे देश में हो रहा है जहां भी बीजे पी की सरकार नहीं है वहां की सरकारें लगातार से स्टी ओवी सी को उनका हक देने की कोशिश कर रही है लेकिन जहां बीजे पी की सरकार है जाहिर सी बात है बीजे पी की सरकार होने का मतलब सवर्णों का सासन बीजेपी की सरकार होने का मतलब मनुवादियों का सासन बीजेपी की सरकार होने का मतलब SCSTOBC के खिलाप होने वाला सासन SCSTOBC के खिलाप जब भ्रह्मनों का जब मनुवादियों का सासन होगा उसका ये मतलब होता है कि ये लोग S.C.S.T.O.B.C. के खिलाफ काम करेंगे ये S.C.S.T.O.B.C. का आरक्षन के से देंगे जब बाजपई की सरकार आई तो भी 90 मंतरा ले आया अब जब मोदी जी सरकार में आये हैं तो लगातार देश की संपत्तियों को बेच रहें उनका उद्दे से असपस्ट है कि S.C.S.T.O.B.C. समाज की हकमारी की जाए हकमारी करने के लिए वो तमाम साजिसें कर रहें ना के वल वो सीधे आरक्षन खतम कर रहें बलकि आप देखेंगे वो कोट का भी नियायाले का भी साहरा ले रहें अभी उत्तर प्रदेश में क्या हुआ कि निका निकाय चुनाओं में आरक्षन नहीं होगा मतलब आप देखें न्याय पालिका का मनुबल कितना बढ़ा हुआ है कि वो अपने मनुवादी एजेंडे को न्याय पालिका सरकार के साथ सांट गांट करके लागू कर रही है उसको पता है कि इस देश में जो है अभी सरकार उन तलवार और चक्कु घिसलो कोकि यह बाद में काम में आएंगे और आज बैकवर्ड के लोगो जो आरेक्षन जा रहा है तो चुक क्यों बैठे हैं यह तो जागरूपता का ममला है ना हमारे समाज में जागरूपता तो हुई मानिवर तंसी रामसान ने बड़ी जागरूप हुए लेकिन जागरूकता गलत दिसा में चली गई तो हुए गलत दिसा में यह चली गई कि जिस राजनेतिक डल को देश केMजती पर बिठाने लगे तो भाजपा जैसी पार्टियों को मौका मिल गया कि जिन जातियों को दरकिनार किया गया बहुजन अंदोलन से मिली सत्ता के बाब वो उन जातियों को भाजपा ने मंच दिया उन जातियों को भाजपा ने समाम देने की कोशिस की भले ही स्टूल पर बिठाते हैं पर कोशिस क कि मंच पर बिठा दें उनका वोट ले लिया तो यह जो जागरुकता है यह राजनितिक दिशा सही तरीके से नहीं पाप सकी इस वज़े से इस तरह का भटका उस समाज का देखने को मिला लेकिन हाल के दिनों में बहुत सारे अस्तर पे परिवर्तन हुआ है बहुत लेवेल प वापस लेना पड़ा नहीं है अब समाज थोड़ा जगा है असर यह उसका जागरन का लोग आवाज उठाते हैं और सत्ता तक बस यह समाज अपनी आवाज उची आवाज करके जरा दो अप्रेल 2018 करके बस सत्ता के काम तक पहुंचा दें क्यों करेंगे यह जो एसी जो ओवीशी सांसद है उन ओवीशी सांसद को आप ने इसलिए थोड़ा ही भोट दिया था कि आपके जाती की बात करेंगे आप तो वोट दे रहे थे मोदी को आप वोट दे रहे थे धारा 170 370 हटेगा आप तो वोट इसलिए दे रहे थे उनको कि मोदी जी राममंदिर बनवाएंगे आप तो वोट इसलिए दे रहे थे कि मुसल्मनों का चूरी टाइट किया जाएगा तो जो जो वादा बीजेपी ने किया सत्ता में आनेक बात सब को पूरा कर दिया तो वीसी अगर बीजेपी के साथ खड़ा रहकर सोचे का कि आरक्षण मिलेगा तो आरक्षण के लिए तुन्होंने वोट ही नहीं दिया है उन्होंने तो मुसल्मान को टाइट करने के लिए वोट दिया 370 हटाने के लिए वोट दिया तो वो तो बीजेपी अच्छे से कर ही रही है इमांदारी मुझे लगता है कि देश की सबसें इमांदार पाटी बीजेपी है जिन एजेंडों पर लोगोंने उन्हें वोट दिया उन एजेंडेव को बीजेपी ने पूरी इमांदारी से निभाया और पूरा किया जाती देखकर साधी करने से जाती देश नहीं बढ़ता है जाती देखकर किराय मकान लेने से जाती बाद नहीं बढ़ता है जाती देखकर कोई बच्चा कोई मंदीर में घुजाए पीट देते हैं तो जाती जो है भेद नहीं बढ़ता है जाती और जाती जनगन्ना से जो है आप जाती बाद बर रहा है ये ब्याकरन सबर नहीं समझते हैं हम लोग RSS के साथ हैं RSS हिंदू का संगठन है हम लोग भी हिंदू हैं हम लोग पूरी तरह RSS के साथ हैं बस RSS का एक सो साल पूरा हो रहा है अपना चीप किसी दलित को बना दे हम लोग RSS के साथ हैं बस हम ब्रह्मन और दलित यह जो खटीक पासवान चमार मुसहर महतर इन जातियों के साथ ब्रह्मन और राजपूत की साधी करा दे आरे से सामोही कुरूप से कराने लगें तो हम लोग भी आरे से के साथ भाट रहे हैं आप लोग नहीं आप ये बताए कि अगर आरे सेस का चीफ मांटना कैसे हो गया समवैधानिक बात मैं कर रहा हूं किसी मैं पूछ नहीं रहा हूं कोई खटीक और कोई ब्रह्मन साधी कर ले तो फिर देश मांटना कैसे हो गया और साधी आप जब साधी करते हैं कोई ब्रह्मन जब साधी करता है तो ब्रह्मन देखके ही साधी करता है कोई ठाकू राजपूत साधी करता है ठाकू राजपूत देंग ही साधी करता है उससे जाती-वाद नहीं बढ़ता है हम यह कहते हैं कि जाती के अधार पर साधी नहीं हो तो देश बटने लगा ये कौन सा तर्क है इस तर्क को हो चुकी है उसका प्रकासानों दॉक्तों सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करने में कुछ है देश का प्रधान मंत्री राष्ट पति राजपाल एक वी मिनिश्टर मुसल्मान नहीं है जज मुसल्मान नहीं है सीवी आई कगवर्नर को तो परवीन तोगरिया बोलने में दिर करा मोधी जित कव का हिंदु राष्ट भारत को बना चुक यह लग बात है कि सब जगह हिंदु राष्पति जयर्ज एंकर सब हिंदु है बावजूद इसके हिंदु खत्रे में मोधी जी के लिए चिंत कि हमें अपनी जाती का नेता नहीं चाहिए हमें अपनी जाती की बात करने वाला नेता चाहिए ओभी सी समाज की बात करने वाला नेता चाहिए ओभी सी समाज का रक्षन बचाने वाला नेता चाहिए ओभी सी समाज की हकमारी रोखने वाला नेता चाहिए ओभी सी समाज के जा करातार जो है देश के OBC समाज का जो है नाक निचा करने का काम करें उस बेसरम को सर भी नहीं आती श्टूल पे जाके बैड़ जाता है और जब OBC की हक्मारी हो रही है तो चुप बैठा वा है नकली-nकली बयान देता है नकली-nकली बात करता है उस बेसरमादमी को चुलु घ भर पानी में डूब जाना चाहिए निकायच नाम में अगर गतम हुआ था उन्होंने मुकावला करा देखिए हाँ तो मुह के यह तो मुह के सेर हैं यह तो डटकर लरेंगे मुह के से मोदी जी भी कहते थे किसी दलित के साथ कुछ हुआ तो फुट-फुट कर रोने लगे मु पर होता निशनली स्कूल ऑफ ड्रामा में और एक्टिंग में इनकी टकर हमिता बच्चन से ही होती मोदी जी कि इतने खतरना जूटे एक्टर है तो उस समय भी बैकवर्ड के लोग जो दलितों का प्मान कर रही थे मनवर कांशी राम साव और भेन मायवती ने मंडल आयू क की बात करी दिवारों की लिखवा दिया मंडल आयू लागू कर रही तो पुरसी खाली करो उस समय भी दलितों का प्मान किया जाता है और आज उन्हें पड़ी है बहुत पैसा है सरकार के अंदर यही तो लोग दलितों पास्तिया चार कर रहे हैं जिनको बैकवर्ड की बास लागू करने की बात कर रहे थे बावजूद इसके अब पहले वाली बात नहीं रही जो बात मंडल कमिशन के दौर में थी अभी के समय में ओभी सी समाज में भी अच्छी खासी जागूरुकता आई है ओभी सी समाज का एक हिस्सा अब आरक्षन के बारे में समझने लगा है यह अलग बात है कि ब्रह्मनों ने जिसकदर बैमानी कर दी जिस तरह का जातिवाद और हिंदुत्यू का जहर हम लोगों के अंदर डाल दिया है हम सब अपने अधिकार को लेकर उतने सजग नहीं है ओभी सी की ही छोड़ी है सी का भी पूरा हिस्सा कहां आरक्षन को समझता हाँ यह अलग बात है कि OBC के कंप्रिटिवली देश का जो समाज है वह आरक्षन को लेकर जादा अवेर है जादा सजग है यह सच बात है पर इन हमने तब भी लड़ाई लड़ी थी आरक्षन की अभी लड़ है और लड़ते रहेंगे आदिवासी समाज भी कहां लड़ता ह दिवासी समाज का भी आरक्षन जो है देश का सिडूल का श्ठी बचाता है लड़ता रहा हमेशा से इस देश का इतिहास संगर्ष का यही है तो हम लड़ रहें हम लड़ते रहेंगे तभी अंतर तो तभी है ना का आप देखें जैसे विश्विद्याले में एक भी OBC का प OBC PMO नहीं है OBC जैज नहीं है लेकिन OBC कावर्ड होते हुए आपको मिलेगा OBC जो है महजित पर जो है लोड़ी स्पीकर टंगने में OBC मिलेगा इसलिए तो OBC की जादा दुरगती है यह अलग बात है कि आपके समय में थोड़ा यह समाज खुलकर सामने आ रहा है अपने अ समसे कम नहीं दिखती है क्योंकि लगनोव बैंच का जो फैसला था OBC आरक्षन के खिलाफ तो OBC समाज साथ खला लर रहा था लेकिन हम दुद्रम को मस्बूत कर रहा है तो करेंगे ना वह तो ब्रहमनिकल स्ट्रक्चर इस तरह से है जातिवाब और धर्म इस तरह से हम विश्वास पाखंड सब छूटता जाएगा जो साथवी प्रग्या वो खुद OBC से आती है कुसवा है लेकिन वह तो ध्रम बताने की बात करते हैं तो अब क्या कर सकते हैं अब OBC समाज को तय करना होगा कि OBC समाज को साथवी प्रग्या चाहिए या डॉक्टर अंबेटकर के विचार चाहिए अब डॉक्टर अम्बेटकर करते हैं कलम पक हो और इनके जो है गोलुऑ करक्ति चाप ऑर तल वार कि उनको अमबेटकर के विचार चाहिए या गोलवलकर के विचार चाहिए क्योंकि हिंदू-मुस्लिम कुछ नहीं है इस देश में सीधी लड़ाई बैकवर्ड वर्चेस फारवर्ड की एक तरफ हम बेटकर खड़े मिलते हैं दूसरे तरफ गोलवलकर खड़ें आपको तैक करना पड़ेगा कि आप अमबेटकर के साथ जाते हैं या गोलवलकर के साथ जाते हैं वह भारती और जैता रहें जैसे वह भारती हो गए कल्यान सिंग्व इनको क्या मिला है मंदिर के बार इतो बताएं जब देश का सबस्यदिक OBC सहीद हुआ राम मंदिर के अंदोलन में और जब राम मंदी ट्रेश्ट बना राम मंदीर निर्मान ट्रेश्ट जो की सरकारी ट्रेश्ट है उसमें एक भी OBC नहीं तब तो OBC समाज ते करें कि राम मंदीर में उनको क्या मिला मलाई खाने की बारी कि रहें कि समाजिक तरह का भास माइस तरह यह धांचे में हो जाता है और क्या है कि ब्रह्मन जो है वो खुद से नहीं करेगा सवर्ण खुद से नहीं करेगा वो चलाक है वो सातिर है आपको आपस में लड़ा देगा वो खुद नहीं करेगा मनुवादी बहुत चलाक है वो आपसे बहुत हिंसक्त है वो बहुत सातिर ह है वो यहां से खिलते हैं हमारे लोग जो है देह से खिलते हैं और सबर्ण समाज यहां से खिलता है वो नहीं लड़ेगा वो आपको लड़ा देगा जातियों में इसलिए तो मौटा है उसनी